ओम नमः शिवाय। Easy Grahsti में आप सभी का स्वागत है। जानते हैं देवउठनी एकादशी कब है? देवउठनी एकादशी के दिन से कहा जाता है कि विष्णु भगवान अपनी निद्रा से उठ जाते हैं और इसी दिन से सभी शुभ कार्य शुरू हो जाते हैं। चार महीने पहले देवशयनी एकादशी को विष्णु भगवान अपनी निद्रा अवस्था में चले जाते हैं। इसके बाद एक परिवर्तनी एकादशी आते हैं जिसमें कहा जाता है कि विष्णु भगवान करवट बदलते हैं और उसके पश्चात अंत में जो चतुर्मास के अंत का प्रतीक है वह है देव उठनी एकादशी। इस दिन देव उठते हैं। देवों को जगाने की परंपरा के साथ साथ इस दिन तुलसी विवाह की भी प्रथा है। देवउठनी एकादशी को तुलसी विवाह कराया जाता है। दान और पुण्य का विशेष फल इस दिन मिलता है। देवउठनी एकादशी का व्रत इस बार चार नवंबर को किया जाएगा। वैसे तो यह एकादशी तीन नवंबर को शाम सात बजकर बाईस मिनट पर शुरू होगी, लेकिन उदय तिथि के अनुसार इसका व्रत चार नवंबर को ही किया जाएगा। चार नवंबर को शाम छः बजकर आठ मिनट पर देवशयनी एकादशी समाप्त होगी। व्रत पारण का समय पाँच नवंबर को सुबह छः बजकर छत्तीस मिनट से लेकर आठ बजकर अड़तालीस मिनट पर रहेगा। कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की यह एकादशी यानी कि देवउठनी एकादशी को तुलसी विवाह का आयोजन किया जाता है और कई जगह तो अगले दिन यानी कि द्वादशी को भी तुलसी विवाह कराया जाता है। हिंदू धर्म में तुलसी विवाह का विशेष महत्व है। इस दिन भगवान विष्णु समेत सभी देवगण चार महीने की योग निद्रा से बाहर आ जाते हैं। यही कारण है कि इस एकादशी को देव उठनी एकादशी कहते हैं। धर्म की पौराणिक मान्यताओं के अनुसार इस दिन भगवान शालिग्राम और तुलसी का विवाह संपन्न करवाने से वैवाहिक जीवन में जितनी भी समस्याएं आती हैं वह सभी दूर हो जाती हैं। साथ ही जिन लोगों के विवाह नहीं हो रहे हैं उनका रिश्ता पक्का हो जाता है। साथ ही कहा जाता है कि जिन लोगों के घर बेटियां नहीं हैं उन्हें तुलसी विवाह कराने से कन्यादान करने का पुण्य मिलता है। तो यह थी एकादशी से जुड़ी जानकारी। अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।